हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे क्लास नाइन्थ के वार्षिक परीक्षा जो होने वाली उसमें विज्ञान का पेपर आपको कैसा मिलेगा उसके बारे में। इससे पहले अपने हिंदी English का पेपर है वो किस टाइप करेगा अपलोड कर दिया है, और इसके जो पेपर्स हैं आपके लिए वार्षिक परीक्षा का पेपर, क्योंकि पैटर्न चेंज है और उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे पेपर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी शानदार, और आपके एग्जाम बहुत ही शानदार जाएंगे। तो आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और इनके पेपर्स देखने के लिए मॉडल पेपर जो आपकी 2024 परीक्षा से पहले कैसे पेपर आपको एग्जाम में मिलेंगे, किस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, वो सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। ठीक है, अब देखते हैं कि अपने कौन सा चैप्टर कितने नंबर का और कितने, किस हिसाब से अपने को तैयारी करनी है। ठीक है, तो समय आप जानते हैं आपके सवा तीन घंटे का रहने वाला है, सौ नंबर का आपके पेपर आएगा, पूरे सौ नंबर। ठीक है, और जो चैप्टर वाइज देखते हैं कि आपके जो फर्स्ट चैप्टर है हमारे आसपास के पदार्थ, मैटर इन our surroundings, ठीक है, ये आपके सात नंबर का चैप्टर है। ठीक है, ये सात नंबर का पार्ट है। ठीक है ना, बहुत ही ज़्यादा मायने रखते हैं सात नंबर, और जिसके अंदर आपको पांच टॉपिक है जो मेन पढ़ने हैं। ठीक है ना, पदार्थ का भौतिक स्वरूप, पदार्थ की अभिलक्षण, कणों के अभिलक्षणिक गण, पदार्थ की अवस्था, क्या पदार्थ अपनी अवस्था को बदल सकते हैं, और वाष्पीकरण। ठीक है ना, ये टॉपिक है, ध्यान रखिएगा। इनके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस सभी सब्जेक्ट में आपके, ठीक है ना, चाहे आपके साइंस हो, मैथ्स हो, English हो, संस्कृत, सामाजिक, हिंदी, सभी के आपको इस चैनल पे मिलेंगे। ठीक है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक है, अगला जो अपना दूसरा पार्ट रहने वाला है, क्या हमारे आसपास के पदार्थ शुद्ध है, तो ये चैप्टर अपने छः नंबर का है। ठीक है ना, छः नंबर का है, क्योंकि इसमें ये पहले बड़ा लंबा चौड़ा टॉपिक था, ठीक है ना, चैप्टर था, अब इसको छोटा कर दिया गया और आपके छः नंबर के क्वेश्चन इससे पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, तीसरा पार्ट है अपने परमाणु और अणु। ठीक है ना, ये चैप्टर अपने है नाइन मार्क्स का है, नौ नंबर का ये पार्ट आपसे पूछा जाएगा, जिसमें आपके रासायनिक संयोजन के नियम, परमाणु क्या है, अणु क्या है, इन सभी के बारे में आपसे सवाल पूछे जाएंगे। ठीक है, और, और अपना नेक्स्ट जो चैप्टर रहेगा, ठीक है ना, इसमें रासायनिक सूत्र लिखना, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है अपने तीसरे में, रासायनिक सूत्र लिखना, ये अच्छा टॉपिक है। इसके अंदर आपको चार मार्क्स के आपके पेपर में क्वेश्चन मिलते ही मिलते हैं, जिसमें आपसे पूछ लिया जाता है कि आपको जैसे जल का हो गया, ठीक है ना, या बेरियम क्लोराइड हो गया, इनके अणुसूत्र यानी सूत्र लिखना बनाएंगे कैसे वो आता है। ठीक है, आणविक द्रव्यमान वाला क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। ठीक है, इनमें कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखना, और आपके जो पेपर डाले जाएंगे उनमें आपको कंप्लीट सोल्यूशन मिलेगा। ठीक है ना, चलिए देखते हैं। और फिर है, और हाँ, आप पिछले साल के ईयरली पेपर देखना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ हर सब्जेक्ट के कम से कम 10 से 20 पेपर अपलोड किए हुए हैं अपने इस चैनल पे। ठीक है ना, पिछले साल के पेपर, तो वो आप देख सकते हैं। लेकिन अभी क्या है कि क्योंकि सिलेबस चेंज है, पैटर्न चेंज है थोड़ा बहुत, तो वो आप नहीं देखो तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अपनी प्रैक्टिस के लिए और ज़्यादा मजबूत करना चाहते हो तो आप देख सकते हो। ठीक है, फिर है अपने परमाणु संरचना, ये अपने आठ नंबर का चैप्टर है। कितने नंबर का है? आठ नंबर का है। इसके बाद अपनी बायोलॉजी शुरू होती है, अभी केमिस्ट्री का पोर्शन था। ठीक है, अब इसमें बच्चे जीवन की मौलिक इकाई, यहाँ से आपसे बारह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है ना। ये दो चैप्टर है, ये सबसे ज़्यादा मार्क्स कैरी करते हैं, ध्यान रखिएगा। कौन सा? जीवन की मौलिक इकाई और उत्तक, यहाँ से ये रहेगा चौदह नंबर का उत्तक और कोशिका वाला रहेगा अपने बारह नंबर का, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा, छब्बीस नंबर यहाँ बनते हैं सीधे। उसके बाद में जो अपना नेक्स्ट चैप्टर है, जिसमें आपको चैप्टर नंबर सातवां जो है गति, ठीक है ना। गति आपके नौ नंबर का पार्ट है, ठीक है, जिसके अंदर आपने वेग में परिवर्तन की दर और गति का वर्णन, सिंपल से ग्राफीय प्रदर्शन, ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसमें थोड़ी सी मुश्किल अगर इसमें से आंकिक प्रश्न पूछे जाएंगे तो होगी, नहीं तो कोई ज़्यादा मुश्किल कार्य नहीं है, ठीक है। फिर रहेगा अपने बल तथा गति के नियम, यहाँ पर आपको ये चैप्टर सात नंबर का मिलने वाला है आपके पेपर में, ठीक है। सिंपल से इनकी परिभाषाएं हैं और हल्के फुल्के न्यूमेरिकल हैं, मतलब आंकिक प्रश्न है, ठीक है। उसके बाद में आता है नम्मा चैप्टर, ठीक है, क्योंकि सिलेबस कम हुआ तो चैप्टर भी कम कर दिए गए हैं, ठीक है। तो नवा चैप्टर अपने है गुरुत्वाकर्षण, ठीक है, ये छः नंबर का पार्ट है आपके, जिसमें आपको गुरुत्वाकर्षण की परिभाषा, ठीक है, और मुक्त पतन, द्रव्यमान भार, इन दोनों में अंतर भी खूब बार पूछा जाता है, ठीक है। प्रणोद दाब क्या है, आर्किमिडीज का सिद्धांत, सिंपल सिंपल टॉपिक है, ठीक है। फिर आता है अपने दसवां पार्ट जो कि है अपने कार्य और ऊर्जा, ये अपने छः नंबर का पार्ट है, ठीक है, जिसमें कार्य ऊर्जा, ठीक है ना, जिसमें स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, ये टॉपिक आपको पढ़ने होते हैं, ठीक है। फिर अपना नेक्स्ट जो ग्यारहवां पार्ट है वो है अपने ध्वनि, ठीक है ना, ये आठ नंबर का है। ध्वनि पार्ट जो है अपने आठ नंबर के सवाल यहाँ से बनने वाले हैं, ठीक है। सिंपल सिंपल से क्वेश्चन, ये ज़्यादा मुश्किल होगा नहीं। और लास्ट जो अपने पार्ट है वो है अपने खाद्य पदार्थों में सुधार, ये भी आठ नंबर का है, ठीक है। तो इस प्रकार के आपसे चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, वो सारे आपको पेपर में मिल जाएंगे। यहाँ पे प्ले लिस्ट में आपको पेपर मिल जाएगा, उससे तैयारी करिए, उसमें से खूब सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में रिपीट भी होते हैं और सभी सब्जेक्ट के जो है आपको यहाँ पे पेपर्स मिलेंगे, ठीक है। एग्जाम से पहले तो धुआंधार तैयारी हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक तैयारी करते रहिए। कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछते रहिए और बाकी सभी सब्जेक्ट का जो सिलेबस है आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।